आपका वोट योगी जी को जाएगा।
योगी जी को।
आपका भी वोट योगी जी को जाएगा।
योगी जी को।
वोट चलिए किसे जाएगा?
अखिलेश यादव जी को आना भी चाहिए उनको।
अखिलेश को जाएगा।
एक्चुअल में अखिलेश जी के जो कार्यकाल समाप्त हुए उसको भी पाँच साल ख़त्म हो चुका है। उनके पाँच साल पहले किए गए कार्यों को अभी तक लखनऊ के लोग याद कर रहे हैं, और इधर जो पाँच साल में है उसको अगर हमसे आप कह दीजिए कि कुछ आप बताइए कि क्या गवर्नमेंट ने किया है, तो हमको सोचना पड़ेगा और सोचने के बाद भी शायद हम बता ना पाएँ। तो हमको जो दिखता है अपनी आंखों से रोड पे चल,
नहीं, आपके फ्रेंड्स तो कह रहे हैं योगी जी को देखना चाहिए।
नहीं, फ्रेंड्स वो उनके अपना व्यक्तिगत मामला है, उनकी अपनी व्यक्तिगत सोच है।
नहीं तो जैसे आप
तो फ्रेंड हम सब एक हैं, आप भी हमारे फ्रेंड हैं, ये सब हमारे फ्रेंड हैं, लेकिन सबकी सोच अपनी अपनी है और हम अखिलेश जी को ही समर्थन देंगे।
अखिलेश जी ने काम किया है।
काम किया है, जो काम किया है ढाई साल में उन्होंने किया है, बिल्कुल।
जनरल परसेप्शन देखेंगे तो फिफ्टी परसेंट।
दूसरा आपने एक सवाल पूछा, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। मेरे हिसाब से ये सिर्फ एक फेमिनिज्म वाला, एक फेमिनिस्ट कार्ड प्ले किया गया है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। उनको कभी किसी ने नहीं रोका लड़ने से, आज वो स्लोगन क्यों आया है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हुंकार इंडिया में। मैं गौरी त्रिवेदी। जैसा कि आप लोगों को भी पता है कि विधानसभा चुनाव नजदीक है। सीएम योगी से लेकर तमाम राजनीतिक दल तमाम बड़े बड़े दावे लेकर के मैदान में उतर चुके हैं। अब सवाल सबसे बड़ा यह है कि क्या जो दावे हैं वो जमीनी हकीकत में दिखते हैं या नहीं। आपको बता दें कि मैं इस समय लखनऊ के मिडल में, जो कि मध्य विधानसभा है, जिसके विधायक ब्रजेश पाठक जी हैं, वहां पर मौजूद हूं। आइए जानते हैं लोगों से कि यहाँ के जो लोग हैं वो कितना खुश हैं बीजेपी से, काम से, और वो सीएम किसे देखना चाहेंगे आगामी विधानसभा चुनाव में। सर क्या नाम है आपका पहले तो?
आलोक सिंह।
आलोक सिंह जी, ये बताइए कि कितना खुश हैं बीजेपी से?
बीजेपी से खुश रहना, क्योंकि हम लोग लखनऊ में रहते हैं तो लखनऊ में जो बेसिक सुविधाएं दी जाती हैं लोगों को, वो किसी की भी सरकार हो बेसिक सुविधाएं तो मिल ही रही होती हैं। रही बात अगर जो गड्ढा मुक्त सड़कों की बात की थी योगी जी ने अपने शुरुआती कार्यकाल में, उन्होंने कहा था कि भाई तीन से चार महीने के अंदर प्रदेश के अंदर जो है सारी सड़कें गड्ढा मुक्त हो जाएंगी। अब आने वाले तीन चार महीने बचे हैं, लेकिन वही स्थिति है और रोडों की हालत ख़राब हो गई है। तो मैं इस चीज़ से तो संतुष्ट नहीं हूँ। बाकी जो मेजर रोडें हैं वो शहर की डिमांड है, नीड है, तो वो तो मेंटेन रहती हैं, लेकिन जो गलियों में है जो और मेंटेन होनी चाहिए थी सड़कें अपने समय के साथ, वो मेंटेन नहीं हुए। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा नाखुश हूँ इनके एडमिनिस्ट्रेशन से।
सर हाँ हाँ, सड़कों को लेकर भी।
जी
तो ये जो कहते हैं गड्ढा मुक्त सड़कें हैं, वो एकदम से झूठा दावा है।
हाँ, झूठा दावा नहीं कहेंगे उसको, क्योंकि बाहर बहुत सारा निर्माण हो रहा है, लेकिन as a native, as a citizen मैं कहूँगा तो मैं मैं अपने क्षेत्र में देखता हूँ तो पिछले पाँच साल में रोड नहीं बनी है, आज भी बन रही है तो वहाँ पर सिर्फ पंचर रिपेयर का काम हो रहा है, पैचेस बनाए जा रहे हैं, और किसी तरीके का जो एक गड्ढा निर्माण का काम होना चाहिए, सड़कों का निर्माण, वो उस तरीके से नहीं हो रहा है।
क्या बीजेपी हिंदुत्व के चेहरे पर चुनाव लड़ती है?
हिंदुत्व के चेहरे पे नहीं कहा जाएगा, क्योंकि सिर्फ हिंदुत्व के चेहरे पे लड़ रहे होते चुनाव तो फिर वो सक्सीड नहीं करते। विकास की बात अगर करें तो कंपैरेटिवली विकास कम है, लेकिन विकास है, और क्योंकि डेमोक्रेसी है और लोगों ने चुन के भेजा है उनको, तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें जो मुझे नहीं दिख रही हैं वो हो सकता है और वोटर्स को दिख रही हों बल्क में देखा जाए तो।
कांग्रेस अभी पूरे फुल पावर में आ चुकी है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के स्लोगन से, तो क्या लगता है कि कितना ज़्यादा वो लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के स्लोगन से कितनी वोट खींच पाएंगी या क्या सत्ता पर काबिज हो सकती?
वोट खींचने की बात नहीं है, बात यह है कि जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं हम लोग इस देश में। लड़की हैं, लड़ सकती हैं, उनको सारे संविधान में उनको सारे राइट्स दिए गए हैं, अलग अलग कानूनों में उनको राइट्स दिए गए हैं, लड़कों से ज़्यादा राइट्स दिए गए हैं, तो इसका कहीं ना कहीं मिसयूज़ भी हो सकता है। तो लड़ सकती की परिभाषा को डिफ़ाइन करना बहुत मुश्किल है अभी यहाँ पर। और लड़ सकती हूँ क्या क्या है, कानून उनको एम्पावर करता है, लड़ सकती हैं, बिल्कुल लड़ सकती हैं।
कौन आएगा?
सी एम तो योगी जी वापस आएंगे, बट ऑब्वियस है हमारा फुल समर्थन है उनको।
अच्छा,
और रही बात जो जैसे भैया ने कहा विकास की बात, तो विकास उस स्तर पे हुआ नहीं है।
लेकिन देखना फिर भी बी जे पी को चाहिए,
देखना फिर भी बी जे पी को चाहेंगे, क्योंकि इसके कारण यही है कि साठ साल सत्ता में रहने के बाद किसी को एक को मौका मिला है तो हम दोबारा हम बी जे पी को भी वो मौका देना चाहते हैं।
इसके क्या कारण है?
पाँच साल दस साल में किसी का टेन्योर, किसी का भी समय हम नहीं बता सकते कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। एक उदाहरण के तौर पे मैं बोलना चाहता हूँ कि घर पे एक मालिक होता है, वो घर की हर परेशानियों को एक साथ नहीं सॉल्व कर सकता, उसको अलग अलग सॉल्व करना होता है।
जी जी
तो मुख्यमंत्री जी हमारे एक हैं, हर चीज़ को छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ को एक ही समय पे एक ही साथ केवल पाँच साल में नहीं कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है कि उनको और समय चाहिए और इसलिए हम उनके समर्थन में हैं। दूसरा, आपने एक सवाल पूछा, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
जी।
मेरे हिसाब से ये सिर्फ एक फेमिनिज्म वाला एक फेमिनिस्ट कार्ड प्ले किया गया है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। उनको कभी किसी ने नहीं रोका लड़ने से। आज वो स्लोगन क्यों आया है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ? पहले भी लड़ लेती, इसमें कोई कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। हाँ, कानून ने उनको पूरी छूट दे रखी है, एकदम आइए आप मैदान में उतरिए, लड़िए, जीतिए, सरकार बनाइए, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है।
तो कितने हद तक लग रहा है कि वोट मिल जाएगा?
वोट मैम देखिए, आज की डेट में फिर वही चीज़ मैं बोलूँगा, भैया ने कहा कि हम जेंडर इक्वलिटी की बात करते हैं, तो अगर जो जेंडर इक्वलिटी की बात करेगा वो इस स्लोगन पे कभी नहीं जाएगा कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। तो वोट देना ना देना पब्लिक के हाथ में है, परसेंटेज अभी से डिसाइड करना is not good. तो
चलिए ठीक है। सर आप क्या कहना चाहेंगे?
ना ना, thank you.
C M C M sir किसको देखना चाहेंगे?
नहीं नहीं, योगी आदित्यनाथ जी।
योगी आदित्यनाथ को देखना चाहेंगे।
जी।
क्या नाम है सर आपका?
अभिषेक प्रताप सिंह।
अभिषेक प्रताप सिंह योगी जी को देखना चाहिए। सर आप बताइए।
अखिलेश जी, अखिलेश जिंदाबाद जिंदाबाद।
अखिलेश भैया
अखिलेश जी।
हम जिस जगह बैठे वो अखिलेश जी की देन दी हुई then है।
अच्छा,
और गोमती को अखिलेश जी ने सफाई के नाम पे करवाया था, सफाई करवाई, रिवर फ्रंट बनाया। बाबा जी ने जांच के नाम पे उसको डाल दिया। पाँच साल में जांच के नाम पे जांच करते, दोषी होते उनको सज़ा देते, लेकिन एटलीस्ट जो बाकी गोमती थी उसकी सफाई तो कराते।
आपके फ्रेंड्स तो कह रहे हैं योगी जी को देखना चाहिए।
मैं फ्रेंड्स, वो उनके अपना व्यक्तिगत मामला है, उनकी अपनी व्यक्तिगत सोच है।
नहीं तो जैसे आप,
तो फ्रेंड हम सब एक हैं, आप भी हमारे फ्रेंड हैं, ये सब हमारे फ्रेंड है, लेकिन सबकी सोच अपनी अपनी है और हम अखिलेश जी को ही समर्थन में देते हैं।
हाँ, अखिलेश जी ने काम किया है।
काम किया है, जो काम किया है ढाई साल में उन्होंने किया है, बिल्कुल।
एक जनरल परसेप्शन देखेंगे तो फिफ्टी परसेंट वोट अखिलेश जी के लिए है।
अखिलेश जी हैं, अखिलेश जी ने काम किया है और
चार लोगों में दो लोग अखिलेश यादव को चाहते हैं, दो लोग
अच्छा, अच्छा, तो जो लड़ाई है वो बहुत ज़्यादा अहम और ख़ास होने वाली है, क्योंकि अभी देखिए चार लोगों में ही दो दो बट गए, तो और मुख्य विपक्षी पार्टी अखिलेश जी अखिलेश जी ही हैं।
जी जी बिल्कुल, अखिलेश जी हैं, बिल्कुल सही बात है, अखिलेश जी ही हैं सही मानों में।
हाँ, तो जाहिर सी बात है कि आप कह रहे हैं कि अखिलेश जी आ सकते हैं, ऐसा मान सकते हैं।
जी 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 बिल्कुल आ सकते हैं, बिल्कुल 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 आ सकते हैं।
बिल्कुल आ सकते हैं, आना भी चाहिए उनको। एक्चुअल में अखिलेश जी के जो कार्यकाल समाप्त हुए उसको भी पाँच साल ख़त्म हो चुका है। उनके पाँच साल पहले किए गए कार्यों को अभी तक लखनऊ के लोग याद कर रहे हैं, और इधर जो पाँच साल में है उसको अगर हमसे आप कह दीजिए कि कुछ आप बताइए कि क्या गवर्नमेंट ने किया है, तो हमको सोचना पड़ेगा और सोचने के बाद भी शायद हम बता ना पाएँ। तो हमको जो दिखता है अपनी आंखों से रोड पे चलते हुए जो डेवलपमेंट दिखता है वो अखिलेश यादव जी के कार्यकाल में हुआ है।
नहीं
सारी चीज़ें आप भी जानती हैं इस चीज़ को, और लखनऊ की सारी जनता लोग, कुछ लोग कहने में संकोच करते हैं, तो वो संकोचवश जो है बहुत बार लोग जो है योगी जी का नाम लेते हैं, क्योंकि वो अभी रूलिंग पार्टी में हैं और लोगों को जो है चार लोगों के बीच में कहने में भी आसान होता है कि मैं योगी जी को देखना चाहता हूँ, लेकिन अंदर अंदर लोगों के अंदर आ, कुछ है कि अखिलेश यादव वापस आएँ।
नहीं, तो ये कह रहे हैं कि ये तो भाई जो योगी जी का काम है, हम काम कराएं क्या, लखनऊ में तो सारा काम हो ही गया, तो हम काम क्या कराएं, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, उन्होंने जब सरकार बनाई थी तो उन्होंने कुछ सोच समझ के अपने एजेंडा तय किए होंगे कि भाई नौकरी को लेकर जो बातें उन्होंने कही थी या और भी डेवलपमेंट को लेकर जो बातें कही थी, लेकिन डेवलपमेंट वहीं का वहीं है और विपरीत दिशा में जा रहा है, चीज़ें डिस्ट्रक्ट होती जा रही हैं लखनऊ में। जिस जिस पोटेंशियल स्पीड से डेवलपमेंट होना चाहिए था वो पाँच साल में कहीं ना कहीं रुक के और वापस चल रहा है अब। तो ये एक कमी हमको दिखाई देती है as a native, as a citizen मैं कहूँगा तो मुझे अखिलेश यादव जी को।
आपका वोट किस किसे जाएगा? अखिलेश को जाएगा। आपका वोट योगी जी को जाएगा।
योगी जी को।
आपका भी वोट योगी जी को जाएगा।
योगी जी को।
चलिए, यहाँ पर हमने लखनऊ मिडल में आ, कुछ लोगों से ओपिनियन जाना कि उनका वोट जो है वो किसे जाने वाला है। आशा है कि आप सबको वीडियो पसंद आएगा। नमस्कार।